नई दिल्ली में सत्तासीन आम आदमी पार्टी ने दिल्ली हाईकोर्ट में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की मौत के बाद हो रहे दाह संस्कार से जुड़ी याचिका पर जवाब दिया। आप सरकार की तरफ से मौजूद वकील ने बताया कि सरकार कोरोना के संक्रमण को रोकने के लिए हर कदम पूरी एहतियात से उठा रही है। इसमें कोरोना मरीजों की मौत के बाद अंतिम संस्कार और उनके शवों को शव दाह गृह में रखना शामिल है। दिल्ली सरकार ने अदालत को बताया कि अट्ठाईस शवों को गुरुवार को अंतिम संस्कार किया गया और शेष पैंतीस का अंतिम संस्कार शनिवार को किया जाएगा। सरकार ने बताया कि केवल उन शवों को रखा जाएगा जिनकी पोस्टमार्टम और जांच के लिए जरूरत है। इससे पहले कोरोना संक्रमण से मरने वालों के अंतिम संस्कार में हो रही असुविधा को लेकर हाईकोर्ट ने चिंता जताई है। साथ ही समाचार पत्रों में प्रकाशित खबरों पर स्वतः संज्ञान लिया है। न्यायमूर्ति राजीव सहाय एंड लॉ व न्यायमूर्ति आशा मेनन की पीठ ने कहा है कि यदि वास्तविकता खबरों के मुताबिक है तो यह बेहद असंतोषजनक स्थिति होने के साथ ही मानवाधिकारों का उल्लंघन भी है। दिल्ली सरकार दिल्ली सरकार सहित तीनों नगर निगमों को अदालत के सामने तथ्य पेश करने के निर्देश दिए हैं। मामले में शुक्रवार को सुनवाई होगी। पीठ ने कहा कि खबरों के मुताबिक दिल्ली का लोकनायक अस्पताल शहर का सबसे बड़ा कोविड सेंटर है। खबरों के मुताबिक यहाँ के शवगृह में कोरोना से मरने वालों के एक सौ आठ शव हैं। इसमें अट्ठाईस शव फर्श पर एक दूसरे पर पड़े हुए हैं, क्योंकि शवगृह में सिर्फ अस्सी शवों को रखने की जगह है। प्रतीक शर्मा के साथ दीपक कुमार की रिपोर्ट, Punjab Kesari Delhi. यदि आप वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो कृपया पेज को लाइक कीजिए। यदि आप वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो।